हेलो फ्रेंद्स, वेलकम बाइक टिलिंगो अड़केस यूट्यूब चैनल, आज हम लोग डिसकस करेंगे सब्जेक्ट भरब अग्रिमेंट का रूल नमबर 25, इस पार्ट में हम लोग डिसकस करेंगे लेडिल, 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 वेरी लेडिल के बारे में, आप हाँ पे देख रहा हूँ हो, जो के लेडिल के साथ लगय है, तो कुछ और ही मिन्ग हो गया, लेडिल के साथ दो लगया है, सारा का मीनिंग चेंज होड़ा है, ठ work है, लेडिल का है, लेडिल, एक निगेटिव वोड है, तो इसका मतलब होता है, नов के बराबर, ठ जीक है, अजब little के साथ all लग गिया, जब little के साथ all लग गिया, तो इसका मतलब हो जागा थोरा, ये कि sum, कुछ तो है, अब मालों जो कि यहां पर glass है, तो इस glass में थोरा पानी है, जिसे आप प्यास तो बुजा सकते हो लेकिन आप सर्वाइब कर सकते हो तो लेकिन आप जी सकते हो इस पानी से ना दो लेटिल का मतलब हो जाएगा थोरा जो थोरा एनकि इसमें जो भी थोरा पानी है यह को पानी है नहीं लेकिन जो भी थोरा पानी है वो सारा के सारे आपने पानी पी लिया जब तेलब लूट जाएगा तो तो ठीक है अभे właści respecting कम मतरा में यह की ओर भी और भी को मतरा हमेशा हाट का यूजन मतरा है यूज कता था अलिडि الإ restaurants के साथ क्या यूजन हो गाइज अम यहां पर क्ली यह है टुले इस भेश grht Ill holy अलिड के साथ water विए कि लिडेटिय। के साथ क्या होता सक्तां है? कि धूप का यूज़ोगा? हमेशा से तरीक से कुछा जाएगा य तो यह सब आप में रखना है क्या होता है लेक साथ हमेशा और हमेशा क्या आएगा uncountable noun का use होगा और uncountable noun है तो इसके साथ singular verb का use होगा ठीक है नौ अब हम लोग इसके बारे में पूरा detail से समझते हैं ति लिटिल अब लिटिल जब बिदाउट और होगा इसमें कुछ भी नहीं लगा होगा लिटिल ही होगा तो इसका मिनिंग क्या होता है नियरली नो या यहां पर देखो संटेंस से समझो अब यहां पर लिटिल फूड का मतलब क्या हो गया लिटिल फूड का मतलब हो गया नो के बरावर फूड नो के बरावर कुछ था उसमें तो देर वाज लिटिल फूड फूड इनकी फ्रीज में नो के बरावर फूड था इसमें अब यहां पर लिटिल फूड का मतलब क्या हो अब रिया, अब very little के बारे में आप देख लो, very little की मतलब क्या होता है, very little का मतलब क्या होता है, बहुत ही कम मात्रा में, बहुत ही कम मात्रा में, तो रिया is very thin because she eats very little, यानिकि nearly nothing, यानिकि नौ के बराबर वो कुछ खाती है, तो रिया क्यों थीन है, रिया क्यों दूली पतली है because she eats very little क्योंकि वह बहुत ही कम खाती है ना कि बरावर खाती है इसलिए वह पतली है तो very little कब बारे पता चलिए little के बारे में और very little के बारे में ठीक है ना अब यहाँ पर देखो एक स्क्षा जारा रहा क्या बहुत लेता हूं लेकिन ज्यादा नहीं थोरा बहुत अले करे किया मतलब समझनों यहां पर क्या है, some but not much, कुछ थोरा बहुत, ज्यादा नहीं, तो she did not eat anything, but she drank a little water, उसने कुछ भी नहीं खाया, she did not eat anything, उसने कुछ भी नहीं खाया, लेकिन, but, लेकिन, she drank, उसने पिया a little water, थोरा सा पानी, क्या है, अब दो लिचल में देख क्या मैंने समझाया था, जो कि जो भी बचा हुआ है, वो सब, एनकि एक तो थोरा है ही, लेकिन थोरा में भी जो भी बचा हुआ है, वो सब, अब यहां पर देखना, example बहुत ही अच्छा है, I spent the little money I had, मेरे पास तो कुछ पैसे ही थे, लेकिन जो भी पैसे थे, मैंने खर्च क करती है, यहां पर meaning आप और भी clarity से समझ लो, I spent all the money I had, मेरे पास I had, मेरे पास जो भी पैसे थे, मैंने खर्च करती है, I spent all, ठीक है, the money I had was not much, यहांने कि मेरे पास जो पैसा था, वो ज्यादा नहीं था, लेकिन जो भी था, मैंने खर्च करती है, इसका complete meaning यही होगा, ठीक ह मेरे पास जो भी पैसे दे, जो भी थोरा पैसा था, मैंने उसे पूरा कपूरा खर्च कर दिया, I hope आपको little, a little, the little, very little के बारे में पूरा clarity आ गया होगा, now, अब यहां पर आओ, example देखो, a little money, यह exam में किस तरीका से पूछा जाता है, वो है आपका, ठीक है, a little money have or has been given to me, a little आया, इसके साथ क्या आएगा, कौन साना आएगा, uncountable आएगा, money आया, सही है, अब uncountable आएगा, क्या होगा, verb ही क्या होगा, singular होगा, has होगा, have नहीं होगा, little have or has been done to convince सुना लिका, ठीक है, little आया, तो इसके साथ verb क्या आएगा, has आएगा, have का use नहीं होगा, the little milk I have bought is to be boiled तो यह संटेंस सही है कैसे सही है तो देखो I have bought यह क्या है आपका describing element हो गया अब यह वर्ब जो आएगा किसके recording आएगा अब देखो very little tea very little tea have नहीं has हो जाएगा ठीक है तो very little tea has been offered to me now a little knowledge a little knowledge knowledge uncontainable noun हो गया अब वर्ब क्या आएगा singular आजाएगा इस आगा आप नहीं आएगा a little knowledge is a dangerous thing little milk was available in the pot ठीक है लेडिल आया मिलका uncountable वर्ब भी singular आया यानकी correct sentence है कोई भी error इस पार्ट में नहीं है तो आपको इसाम में इसी तरीका से पूछा जाएगा uncountable noun की जगह पे plural countable noun दे देगा singular verb की जगह पे plural verb दे देगा तो इस तरीका से आपको कुक्शन को सॉल्व करना है गाइस आपको यह वीडियो अच्छा लगो प्लीज इससे लाइक करो शेयर करो सब्सक्राइब करो इससे जादा से जादा लोगो तक पहला हो पहुंचाओ थैंक यू थैंक यू सो मच पर वाचिंग इस वीडियो